सिंग्रॉली पुलिस अधिक्षक विरेंद्र सिंग ने पत्रकार वारता करके बताया कि 12 घंटे से कम समय में ही आरूपी दीनु सिंग निवासी खटाई जिसका पूर्व में आपराधिक रिकॉर्ड रहा है जिसने दिव्यांग आदिवासी लड़की के साथ बलातकार करके हत्या की थी आरूपी के जान पहचान के लड़की बताई जा रही है आरूपी दीनु जख्म की निशान पाए गये पुलीस अधिक्षक ने बताए कि 12 घंटे से कम समय में इस अंधी हत्या का खुलासा करने पर सिंग्रॉली पुलिस को रिवा जोन आई-जी उमीश जोगा सम्मानित भी करेंगे पुलीस अधिक्षक ने बताए कि प्रभारियों की मदद ली सूचना पर थाने का स्कार्फ थाना प्रभारी बटाई गाहों पहुंचे और उन्हें गटना इस तरका मौाना किया और प्रतम दिस्जा उन्हें जो मामला है वो भत्या का समझ में आया उनके द्वारा सूचना दी गई सूचना को गंविर्टा से लेते हुए हमने डिसलेस पी और स्टी ओपी रख फांच थानों की हमारी टीम ने आपके एफसल पार्टी डाग स्कौर्ड और फिंगर्प्रिंट की टीम ने वहारा माना की जाके वहां पर गाहों में कैम किया गया और हमारी पूरी टीम है जो है जो जानकारी निकल के आई वो यह आई कि और बाइस मर्स की यूँथी थी जो बूलने पाती थी और वो एक तारी estéल को एक जनुरी को अँपने घर से निकल के तूलेट करने के लिए और इसी बीच एक पास में ही रहने वाला गर्का है वो इसको फालो करता है और जा करके जो स्पार्ट है घटा इस ताल है वहाँ पर वो उच्छी साथ में दुश्कर्म करता है और इसके बाद चुकि वो लड़की उसको पहचानती है और इसको इस बात का भैथा कि ये इसका नाम उपन कर देगी ऐसे इसकी में जो दुपट्टा था उससे उसका गला कि अाजीवरुस में इसे इनुरेट क्रते है तो बोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है को स्वार्टम के चुर्म की और जिए कितने लोग शामिड्यशा इसका नाम नाम दीनू सिंğ में गयों कर देगी इसमें एक चीज में और आपको बताना चाहूंगा, कि कुछ एक लोगों में ये बात भी निकल करके आई थी, कि उसका जो पृतका है, उसकी आँख निकाल लेगी है, लेकिन ऐसा कहना सहीं नहीं है, कुछ चीटियां जो हैं उसके आँख में अलगी हों थी, और इसकी बज़ स्मार्टर में भी इस बात की कुस्टी हुई है कि आँखें उसकी नहीं निकाले हैं, हमारी पूरी टीम जो है वो लगातार वहां कैम करके अथक क्रयासों से बारा घंटे से भी कम समय में इस पूरी जोहांती को निकालने में और आप सारुपी को पकड़ने में सफलता परा ध्यक्टों से थक्रीप mimड है। एड़ने में Maggieке एड़ने मेंन lucky वो में है। टीम है कियं। anyone